हिमाचल में ऊना का आईपीएच विभाग का दफ्तर सोमवार को उस समय जंग का मैदान बनता दिखाई दिया जब ऊना सदर के कांग्रेस विधायक सतपाल रायजादा ने विभाग के दफ्तर में जाकर हंगामा खड़ा कर दिया। विधायक महोदय का यहां न सिर्फ विभाग के अधिकारियों के साथ बल्कि कुछ ठेकेदार के साथ भी खूब जमकर जुबानी जंग हुई। जुबानी जंग के तेवर इस कदर तीखे थे कि भाषा की मर्यादा टूटती नजर आई। हालांकि इस दौरान आईपीएच विभाग के उच्च अधिकारियों ने संयम का परिचय दिया और वह विधायक को शांत करवाते दिखाई दिए।
पहुंचे हैं, टेंडर को बिना कारण के रद्द को लेकर बात कही गई, क्या है पूरा?
बा, बात ऐसे है कि जब से भाजपा सरकार आ रही है आई है और बिना टेंडरिंग के अपने चहेतों को जिस तरीके से टेंडर दिए जा रहे हैं, सबसे बड़ी बात वो है कि लोगों को ये टेंडर जो है वो कैंसिल करके और अपने चहेतों को टेंडर दिलवाने के लिए जिस तरीके से इनकी हाँ की हाँ में मिलाते हुए आगे टेंडर भी इशू उसी हिसाब से कर रहे हैं और काम पहले हो चुके हैं, अब उन कामों को जस्टिफाई करने के लिए डी नाइटियाँ तैयार की जा रही हैं। और इसके साथ साथ पानी जो है वो ना देला में है, ना गुठार में आ रहा, ना कहीं और जगह आ रहे हैं पानी, उसकी बार बार मैं शिकायतें कर रहा था। हालात आईपीएस डिपार्टमेंट के ये है कि जो लोग हैं पस्त हैं और अधिकारी मस्त है, सरकार मस्त है। इनको लोगों की परेशानियों से कुछ नहीं लेना देना कि लोगों को पानी मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। इनको अपने ठेके जो लोगों को ठेके दिलवाने हैं उसके ऊपर ये डटे हुए हैं और इसके ऊपर जल्दी ही मैं आपको पत्रकारों को एक वीडियो बनाकर दूंगा जिसमें जो काम हो चुके हैं उनके डी नाइटियाँ भी तैयार होनी है, जो काम हो चुके हैं उनके अभी टेंडर लगने हैं, जो काम आ, करने हैं। अभी भी जिस टेंडर की बात हो रही थी वहाँ पे सामान ठेकेदार द्वारा घेर दिया गया जिसको टेंडर मिलना है, और उस ठेकेदार को टेंडर देने के लिए दूसरे ठेकेदारों के टेंडर जो कैंसिल किए जा रहे हैं उसके मतलब यहाँ पे।
जो एप्रीहेंशन है इसको मैं आ, आ, ऐसा विभागीय कार्रवाई की थी, बट यदि ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो मैं इसको सॉर्ट आउट कर दूंगा। मतलब अभी इसमें देखना पड़ेगा टेक्निकलिटी जो इनको क्या प्रॉब्लम लग रही है इसमें, तो मैं इसको सॉर्ट आउट करके पूरी इसकी डिस्कस करके फिर इसको फाइनल कर दूंगा।
सर, आरोप ये भी लगाया जा रहा है कि काफ़ी शिकायतें करने के बावजूद भी पानी नहीं पहुंचा कई गाँव में।
दो, दो तीन प्रॉब्लम जैसा सर ने बताई थी तो वो मैंने एस डी ओ साहब को कह दिया था। एक दो लोकेशन ऐसी बताई थी उन्होंने, देहला में बताया था वार्ड नंबर तीन में, तो उनको मैंने स्पॉट पे इंस्पेक्ट करने को कहा है, कोई दिक्कत होगी तो उसको समाधान कर।